नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका daily one topic by AK YouTube channel पर। पाठ ग्यारह आपके सामने है। आज हम बात करेंगे राजनीतिक दल की। देखिए, जो ये राजनीतिक दल है, इस विषय पर सबसे पहले तीन मुख्य किताबों की हम बात कर लेते हैं। तो पहली है Political parties. देखिए, ये इसका क्रम अलग हो गया है। तो पहली हम जो दूसरे नंबर पे ये है Political parties, तो ये 1917 में लिखी गई रॉबर्ट मिचेल्स के द्वारा जर्मन भाषा में, जिसका बाद में इंग्लिश में अनुवाद किया गया। वहीं दूसरी है Political parties, इसका नाम भी ये 1948 में मॉरिस डुवर्जर द्वारा लिखी गई फ्रेंच में, इसका भी फिर बाद में इंग्लिश में वर्जन आया। फिर तीसरी है पार्टी सिस्टम, ये 1976 में जियोवानी सार्टोरी के द्वारा लिखी गई किताब है। देखिए, ये जो किताबें हैं ये इस राजनीतिक दल के बारे में बहुत विस्तृत रूप से बात करती हैं। चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट इसमें आगे। देखिए, अब आपने कई राजनीतिक दलों के नाम सुन रखे हैं, जैसे बीजेपी है, कांग्रेस है, बीएसपी है, जदयू है आदि कई नाम हमने सुन रखे हैं। तो अब हम देख लेते हैं कि राजनीतिक दल का अर्थ क्या होता है। देखिए, दल के मुख्यतः तीन तत्व होते हैं। अर्थ समझने के लिए हम इन तीनों तत्वों को समझ लेते हैं। पहला है दल या यह बहुत से लोगों का समूह या संघ है। बिल्कुल सही बात है, दल बहुत से लोगों का समूह या संघ है। दूसरा है दल के अपने निश्चित सिद्धांत या कार्यक्रम होते हैं जो सामाजिक, आर्थिक व राजनीतिक महत्व रखते हैं। वह इसी को पार्टी की विचारधारा भी कहा जाता है या विचारधारा कहते हैं। जो भी दल होगा, संघ होगा, उसके स्वयं के सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक महत्व होते हैं और वो ही उस पार्टी की विचारधारा कहलाते हैं। तीसरा तत्व है दल के लोग संवैधानिक रूप से सत्ता प्राप्त करते हैं। बिल्कुल सही बात है, इसलिए वे सामूहिक प्रयास भी करते हैं, है ना। संवैधानिक रूप से सत्ता प्राप्त करते हैं और वो इसके लिए सा, सामूहिक रूप से प्रयास भी करते हैं। यदि सत्ता मिले तो सरकार चलाते हैं और नहीं मिले तो विपक्ष की भूमिका निभाते हैं। ये दल, दलों का यही अर्थ है कि वो अगर उनको सत्ता मिली तो वो सरकार चलाएंगे, अगर सत्ता नहीं मिली तो वे विपक्ष की भूमिका निभाएंगे। चलिए देखते हैं आगे। अगर कोई दल हिंसा या खूनी तरीके पर विश्वास करे तो उसे दल नहीं गुट कहते हैं। क्या कहते हैं? अगर कोई दल होगा या संघ होगा जो हिंसा या खूनी तरीके पर विश्वास करे कि उनका प्रभुत्व बना रहे तो उसे दल नहीं कहेंगे, हम गुट कहेंगे।
एक कहावत है कि दल लोगों के सिरों को गिनकर काम करते हैं, जबकि गुट लोगों के सिर को फोड़कर काम करते हैं। ठीक है, तो गुट की हमने बात की थी ना, इनका ये क्या होता है, हिंसा और खूनी तरीका अपनाते हैं। तो दल के लोग सिरों को गिनकर काम करते हैं और गुट के लोग सिरों को फोड़कर काम करते हैं। चलिए देखते हैं नेक्स्ट। देखिए राजनीतिक दलों की कुछ परिभाषाएँ यहाँ पर। पहली है जिसमें अब राजनीतिक दलों के बिना लोकतंत्र नहीं चल सकता, इसलिए दल व्यवस्था विद्यमान है। ये आर एम मैकाइवर के द्वारा दी गई परिभाषा है। ये कह रहे हैं कि राजनीतिक दलों के बिना लोकतंत्र नहीं चल सकता, इसलिए दल व्यवस्था विद्यमान है लोकतंत्र में। दूसरा है, अमेरिका में दलों के बीच विचारधारा पर कोई संघर्ष नहीं है, वहां केवल वे मुद्दों पर लड़ते हैं। ये आर ए डहल की परिभाषा है या उनका कथन है। देखिए अमेरिका के बारे में इन्होंने कहा है कि वहाँ पे उनकी विचारधारा की कोई लड़ाई नहीं है कि आप किस विचारधारा पार्टी के हैं, आपकी पार्टी क्या विचारधारा है, उसकी पार्टी क्या विचारधारा है, ये मैटर नहीं करता। वो सिर्फ मुद्दों पर लड़ते हैं या मुद्दों पर बात करते हैं जो चलते रहते हैं देश के अंदर। चलिए देखते हैं नेक्स्ट। तीसरी है, पार्टी में वे ही लोग हो सकते हैं जो अनुशासनबद्ध हों, उनमें वर्ग चेतना हो, वह सभी संभव साधनों से क्रांति कर सके। ये लेनिन का है, मार्क्सवादी हैं लेनिन, तो ये कहते हैं कि पार्टी में वे ही लोग हो सकते हैं जो अनुशासनबद्ध हों, ठीक है, उनमें वर्ग चेतना हो, वह सभी संभव साधनों से क्रांति कर सके। चलिए देखते हैं नेक्स्ट परिभाषा, फोर्थ नंबर पे है, राजनीतिक दलों को उन लोगों का समूह कहा जो राष्ट्रीय महत्व पर सहमत होते हैं और शांतिपूर्ण तरीकों से सत्ता पाकर अपने सिद्धांतों को लागू करते हैं। ये राजनीतिक दलों को इस प्रकार से कह दिया बर्क महोदय ने। किन्होंने? बर्क महोदय ने। ये सबसे अच्छी परिभाषा मानी जाती है। ये कहते हैं कि राजनीतिक दलों को उन लोगों का समूह कहा इन्होंने जो राष्ट्रीय महत्व पर सहमत होते हैं और शांतिपूर्ण तरीकों से सत्ता पाकर अपने सिद्धांतों को लागू करते हैं। अब देखिए नेक्स्ट है दल व्यवस्था। देखिए दल व्यवस्था मुख्यतः तीन प्रकार की होती है, जिसमें पहला है एक दलीय व्यवस्था। राज्य में एक ही राजनीतिक दल हो सकता है, दूसरा दल बनाना वर्जित है। इसके उदाहरण है चीन, उत्तरी कोरिया आदि। ठीक है, राज्य में का मतलब यहाँ पे देश से है, वहां पे केवल एक ही दल होगा। नेक्स्ट देखते हैं, द्विदलीय व्यवस्था में दूसरी है द्विदलीय व्यवस्था। किसी राज्य में दो बड़े दल हो सकते हैं, छोटे दल भी हो सकते हैं, लेकिन सत्ता दो बड़े दलों में घूमती रहती है। जैसे अमेरिका में डेमोक्रेटिक व रिपब्लिकन पार्टी, वहीं ब्रिटेन की कंजर्वेटिव व लेबर पार्टी। तो किसी भी राज्य में या देश में दो बड़े दल हो सकते हैं, छोटे दल भी हो सकते हैं, लेकिन सत्ता इन दो ही दलों के बीच में घूमती रहती है। तीसरा है इसके अंदर बहुदलीय व्यवस्था। ये बहुत से देशों में है, जैसे France, Germany, Italy, Switzerland, Canada, Australia, Bharat. इनमें बहुदलीय व्यवस्था होती है। इन देशों में कई पार्टियाँ सत्ता के संघर्ष में आती हैं तथा सत्ता कई पार्टियों के बीच में घूमती रहती है। भारत में भी कैसी व्यवस्था है? बहुदलीय व्यवस्था है। अब देखिए, भारत में राजनीतिक दलों की जब हम भारत में राजनीतिक के टॉपिक डालेंगे उसके अंदर हम उनका विस्तार पूर्वक आपको बता देंगे। तो आपको क्या करना है, बेल आइकन को प्रेस करना है चैनल को सब्सक्राइब करके, ताकि मैं वीडियो कभी भी अपलोड करूँ आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए, तो आप जब भी फुर्सत में हो तो वीडियो नोट देख लें। ठीक है, अब कई क्यूरीज आ रही है कि सर पीडीएफ दे दीजिए और नए टॉपिक पे वीडियो बनाइए। जी हाँ, मैं वीडियो निरंतर बना रहा हूँ, कोर्स पूरा होएगा, ये विश्वास आप बनाए रखिए। पीडीएफ की बात ऐसी है कि जब हमारी ये कोर्स कंप्लीट हो जाएगा, ज़्यादा दिन नहीं लगेंगे कंप्लीट होने में, तो मैं एक साथ पूरा एक पूरा कंप्लीट पीडीएफ बनाकर आपको शेयर कर दूंगा, ये मेरा वादा है। तो वीडियो नोट देखने के लिए धन्यवाद।